प्राप्लम ये चीज़ है कि क्लास प्लस टू के जो एक्जामिनेशन्स है वो तो खतम हो रहे हैं बट हमारे कॉंपिटिशन के एक्जाम्स अभी पेंडिंग है आईटी जेई नीट काफी सारे लोगों ने भरा हुआ है बट वो भूल चुके हैं क्यों क्योंकि बोर्स का बहुत जादा प्रेशर था आप पे और अब ये भूल चुके हो कि उनका एक्जामिनेशन जो है वो ए बहुत बढ़ी है वो बहुत बढ़ी है वो बहुत बढ़ी है तरीके से हो जाए आप मेरे से कंसर्व कर सकते हो अगर आपको MCQ's notes चाहिए है आपको solutions चाहिए है आपको online portal चाहिए test की preparation करनी है कुछ भी चाहिए तो you can ask me this is my number you can call me you can message me जिस तरह से भी बेटा मैं आपकी help कर सबता हूंगा I will do it और मैं चाहता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया तरीके से यह सारे test की preparation कर दीजिए जिरोंने test नहीं बढ़े हैं तो कोई tension नहीं है test बढ़ने की तो आप क्या करिए कि जो आपकी local universities हैं जो government universities हैं जैसे for example अमरिसर के अंदर गुनानादेव University है तो आप उ उसको break मत लगाईए बस बस चलते रहिए चलते रहिए चलते रहिए चलते रहिए so that कि आप एक उस मुकाम पर पहुंचाएं कि आपके बढ़िया University के अंदर seat हासिल कर लें जैसे आपका future जो है वो बिलकुत secure हो जाएगा और मुझे सबसे जादा बहुत कुशी होगी because मेरी यह कोशिश है कि free of cost guidance जो है वो बच्चों को मिलनी चाहिए जिससे क्या होगा कि कम से कम जो है वो एक अच्छे path पे तो चले जाएंगे जब हम पढ़ते थे तो हमें ऐसी guidance available ही नहीं थी तो आपके पास तो वो media भी है और आपके पास तो proper guidance भी available है तो अगर आपको लगता ह है कि मैं आपकी कहीं पर भी आप कर सकता हूं तो please contact me और please rest mode में मत जाईएगा relax मत होईएगा और मेहनत करते रहिए और मुझे बस यह आपको कहना था कि एक डेड़ महीने की बात और है आप अपने एक बार entrances exams निकाल ली तिये फिर आपको approximately एक महीना time मिलेगा because सारी ये न time safe नहीं तो अभी के अभी आपको जो है अपना track जो है उसको finalize कर लेना है और उसके उपर ही चलना है पिल्कुल rest mode पे ना चाहिए आपने दो दिन भी rest की तो वो सारा का सारा momentum खराब हो जाएगा so I suggest you please don't stop thank you very much